सिर्फ 2000 लगाकर खड़ी कर दी 1 करोड़ की कंपनी। shark tank india के सीजन 3 में कैंपस स्पेशल एपिसोड में 24 साल की शैली बुलचांदनी जब पहुंची तो उन्होंने सबको अपने पिच से हैरान कर दिया। सिर्फ 24 साल की शैली अपने बिजनेस को लेकर जिस तरह से कॉन्फिडेंट दिखी, उन्होंने सभी शार्क्स का दिल जीत लिया। सोफिया गर्ल्स कॉलेज से बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस की डिग्री लेकर पास आउट हुई शैली नकली बाल बेचकर हर महीनों लाखों की कमाई करती हैं। शैली ने पढ़ाई के बाद एक सॉफ्टवेयर कंपनी में इंटर्नशिप की है। काम सीखने के दौरान उन्हें लगा कि वो इस काम के लिए नहीं बनी हैं। शुरुआत से ही उन्हें स्टाइलिंग का शौक था, इसलिए उन्होंने इसी को अपना करियर ऑप्शन चुनने का फैसला किया। शैली ने हेयर एक्सटेंशन का बिजनेस शुरू करने का फैसला किया और the shell hair की शुरुआत हुई। shark tank india में पहुंची शैली ने बताया कि उन्होंने अपनी 2000 रुपए की पॉकेट मनी लगाकर हेयर एक्सटेंशंस का काम शुरू किया। 2000 लगाकर आगरा से बाल मंगवाए, फिर खुद उन बालों से एक्सटेंशंस का काम शुरू किया। उन्होंने कुछ ही महीनों में अच्छा सेल हासिल कर लिया। शैली ने shark tank india में 3% इक्विटी के लिए 30 लाख रुपए का निवेश मांगा। आपको बता दें कि शैली की कंपनी में निवेश के लिए aman gupta, अनुपम मित्तल और रितेश अग्रवाल ने बोली लगाई। जहां अमन और अनुपम ने 30 लाख के एवज में 3% इक्विटी की डिमांड की, तो वहीं रितेश अग्रवाल ने 6% इक्विटी के बदले 60 लाख रुपए ऑफर किए। हालांकि शैली ने बोट के को फाउंडर aman gupta का ऑफर लेकर डील पक्की कर ली। तो शैली के इस बिजनेस आइडिया के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए ReporterJi।